Good evening friends, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं जो आप सबके साथ हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ, ये प्री कंडीशनर का काम करेगी। मतलब इसे हम बाल धोने से पहले लगाएंगे तो हमारे बाल हो जाएंगे बिल्कुल silky, शाइनी, स्मूथ। गंजे सर पर भी बाल आते हैं इससे, और उसके साथ प्री मेच्योर अगर ग्रे हेयर की समस्या है तो वो भी धीरे धीरे ख़त्म होती है। बस यही कह सकते हैं, बालों के बहुत सारी समस्याओं का ये समाधान है और उसके साथ ये बिल्कुल सिंपल रेमेडी है। तो चलिए जल्दी से हम देख लेते हैं कि इस रेमेडी को हम कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हमें चाहिए कोकोनट मिल्क। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश कोकोनट ले लिया है, छोटा हाफ, और इसे डाल दिया है ग्राइंडर जार में। अगर आप चाहें तो रेडीमेड कोकोनट मिल्क ले सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर इस तरह से कोकोनट मिल्क निकालूंगी। मैं इसी के साथ ही दूसरी चीज़ें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि कोकोनट मिल्क अलग से निकालेंगे और तो डबल काम हो जाएगा, इसलिए इसी तरह ही करेंगे। उसके बाद हमें चाहिए एक एलोवेरा की लीफ। एलोवेरा जिस पर इस तरह के डॉट्स हो ना, वो सबसे ज़्यादा यूज़फुल होती है, ठीक है। तो एलोवेरा जेल और जो कोकोनट मिल्क है, ये दोनों ही हमारे बालों के लिए वरदान है। बालों के ड्राइनेस को ख़त्म करते हैं, फ्रिजीनेस को ख़त्म करते हैं, बालों को झड़ने से रोकते हैं। एक पूरी एलोवेरा की लीफ हमें डालनी है, अच्छी तरह से उसका ग्रीन पार्ट हटा के उसे वॉश कर लेना है। उसके बाद डालना है ग्राइंडर जार में, ठीक है। अब सिर्फ एक से दो चम्मच, बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पर पानी ऐड नहीं करना है, क्योंकि हमने एलोवेरा की एक पूरी लीफ डाली है। एलोवेरा में खुद का 80% पानी होता है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे चार से पाँच hibscus के फ्लावर। अगर ना है आपके पास, बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इसमें hibscus की अगर पत्तियां हैं तो तीन से चार वो डालें, जो hibscus के लीव्स होते हैं। अगर वो भी नहीं है तो फिर आप इसे आधा चम्मच जो होता है hibscus का पाउडर डाल सकते हैं। अब सब चीज़ों की हमें एक बहुत ही अच्छी स्मूथ सी पेस्ट बनानी है, ठीक है, बहुत ही अच्छी तरह से, क्योंकि जो hibscus है ना, ये बालों को एक डार्क कलर देता है, उसके साथ साथ गंजे सर पे बाल लाता है, बाल बहुत ही थिक हो जाते हैं hibscus की अगर हम रेगुलर यूज़ करते हैं तो। बहुत ही ज़्यादा बालों के लगभग हर समस्या का समाधान hibscus के पास है। अच्छी तरह से इसकी पेस्ट बनाने के बाद हम इसे छान लेंगे, किसी कपड़े की मदद से अच्छी तरह से बिल्कुल छान लेंगे। अब मैं कुछ चीज़ें आपको बता रही हूँ कि आप इनमें से एक चीज़ कोई भी डाल सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई है, फ्रिजी है और झड़ भी रहे हैं उसके साथ, तो आप इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच भर के ऑलिव ऑयल का, क्योंकि इसमें विटामिन ई होता है। ये बालों को झड़ने से भी रोकता है और बालों में एक शाइन देता है, ड्राइनेस को ख़त्म करता है। अगर बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, पतले हैं, तो आपको डालना है कैस्टर ऑयल, क्योंकि कैस्टर ऑयल बालों को थिकनेस देता है।
और अगर बालों में मॉइस्चर की कमी है तो हम डालेंगे हम डालेंगे यहाँ पर लगभग एक चम्मच हनी, जिसे हम शहद भी कहते हैं। ये बालों में जो मॉइस्चर होता है उसको लॉक करती है, बालों को झड़ने से रोकती है, जड़ों को मजबूत बनाती है और उसके साथ साथ बालों की ड्राइनेस को बिल्कुल ख़त्म करती है। ये बिल्कुल डरने की बात नहीं है, हनी हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अगर फिर भी आपको भरोसा ना हो तो आप कैस्टर ऑयल या ऑलिव ऑयल में किसी एक चीज़ को डाल सकते हैं। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे अपने बालों के जड़ों से लेके तो सिरों तक अच्छी तरह से लगाना है, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि ये प्री कंडीशनर का काम भी करेगी। ठीक है, बालों को बिल्कुल silky बनाएगी। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स करके, क्योंकि जो हमारे बालों की सिरें होती हैं वो ज़्यादा ड्राई होती है, तो जड़ों से लेके तो सिरों तक बहुत ही अच्छी तरह से लगा लेना है। और उसके बाद हो सके तो शावर कैप पहन लें। आधे घंटे से 45 मिनट ही रखें, बस उससे ज़्यादा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद किसी माइल्ड शैम्पू से वॉश करें, अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। Thanks for watching.